Hello and welcome to our channel JH Study Maths. आज हम करेंगे class ninth chapter number ten exercise ten point four का फिफ्थ क्वेश्चन। इसमें क्या दिया हुआ है कि three girls Reshma, Salma and Mandeep are standing on a circle of radius five metre. तीन गर्ल्स हैं, तीनों का नेम दिया हुआ है Reshma, Salma and Mandeep. Circle पे बैठी हुई हैं जिसका रेडियस फाइव मीटर है, किसी पार्क मतलब पार्क है सर्कुलर शेप का। रेशमा जो है वो बॉल थ्रो करती है किसको, सलमा को, और सलमा आगे करती है मनदीप को, और मनदीप आगे करती है रेशमा को। मीन्स एक दूसरे से ऐसे बॉल पास करने के लिए वो खेल रही है। If the distance between Reshma and Salma and between Salma and Mandeep is six metre, mean Reshma और सलमा के बीच में भी सिक्स मीटर का डिस्टेंस है और सलमा एंड मनदीप के बीच में भी सिक्स मीटर का ही डिस्टेंस है। तो हमें पता करना है कि रेशमा और मनदीप के बीच में डिस्टेंस कितना है। तो डायग्राम मैंने बना रखी है, मैंने उनके नेम के अकॉर्डिंगली ही इनके जो वर्टिसेस हैं वो दे रखे हैं। मैं ये आर जो दिया है मीन्स वो रेशमा के लिए, एस सलमा के लिए और एम जो दिया है वो मनदीप के लिए। और ये सेंटर ओ हो गया, तो आर एस सिक्स है, एस एम सिक्स है, और जो ओ आर है वो फाइव होगा, और ऐसे ही जो ओ एस है वो भी ऑब्वियसली फाइव होगा। तो अभी देखो एक्चुअली हमने किया क्या है, जो हमने ना इसमें क्या किया है, ओ एन को ना परपेंडिकुलर लगाया है। जो ओ एन है वो हमने परपेंडिकुलर लगाया है किसके, वो हमने परपेंडिकुलर लगाया है आर एम के। आर एम के, आर एम पे हमने इसको परपेंडिकुलर लगाया और उसको आगे एक्सटेंड कर दिया। और आपको पता है कि अगर हम कॉर्ड पे परपेंडिकुलर लगाते हैं सेंटर से तो वो कॉर्ड को बाइसेक्ट करता है। तो it mean जो ओ एन है वो आर एम का परपेंडिकुलर बाइसेक्टर हो गया। और जो आर एस एम है, ट्रायंगल आर एस एम, वो क्या है, वो है आइसोस्केल्स ट्रायंगल, क्योंकि उसकी दो साइड्स इक्वल हैं R S and S M. अभी जो आइसोस्केल्स ट्रायंगल होती है उसके अगर हम बेस का परपेंडिकुलर बाइसेक्टर लगाएं तो वो तीसरे वर्टिसेस से पास होता है। तो it means क्या है, जो ओ एस है वो आर एम का परपेंडिकुलर बाइसेक्टर भी है और एस पॉइंट पे आके मीट भी करेगा। तो ये मीन्स ईजी वे से मैं करवा रहा हूँ, मोस्टली इसको पैथागोरस से करते हैं, वो बहुत लेंथी चला जाता है। तो हम करेंगे इसको हीरोन्स फार्मूला से। तो पहले क्या करेंगे हम, इन ट्रायंगल या फॉर ट्रायंगल आर ओ एस, पहले हम फाइंड करेंगे इसका सेमी पेरीमीटर, जो कि हम फाइंड करते हैं हीरोन्स फार्मूला में। वो क्या होता है, वो तीनों साइड्स का सम डिवाइडेड बाय टू। तो जो ओ एस है वो फाइव है, जो ओ आर है वो भी फाइव है, और जो आर एस है वो सिक्स है, डिवाइडेड बाय टू। तो जब आप इनको ऐड करोगे ये सिक्सटीन हो जाएगा, सिक्सटीन को टू से डिवाइड करोगे तो आगे आ जाएगा एट। तो it means इसका जो सेमी पेरीमीटर है वो आ गया एट। तो उसके बाद जो एरिया है ट्रायंगल आर ओ एस का, उसका फार्मूला क्या होता है? पहले एस होता है मीन सेमी पेरीमीटर, फिर ब्रैकेट में एस माइनस ए मीन्स पहली साइड, फिर एस माइनस बी मीन्स दूसरी साइड, फिर एस माइनस सी मीन्स तीसरी साइड को सब्ट्रैक्ट करना होता है। तो अभी जो इसका हमारा एरिया मीन सेमी पेरीमीटर आया है वो तो एट आया है, और पहली साइड इसकी फाइव है तो एट में से फाइव माइनस हो जाएगा, दूसरी साइड बी फाइव है अगेन फाइव माइनस हो जाएगा, और जो तीसरी साइड है वो सिक्स है तो सिक्स माइनस हो जाएगा। तो ऐसे जब आप इनको सब्ट्रैक्ट कर लोगे, ये एट तो एज इट इज़, ये आ गया थ्री, नेक्स्ट वाली ब्रैकेट में भी थ्री माइनस करके, और लास्ट वाला आ गया टू। तो एट के भी हम क्या कर देंगे, आगे फैक्टर्स बना देंगे। तो एट के जब आप फैक्टर्स बनाओगे तो two into two into two, एक टू ये पहले से है और दो बार थ्री भी वहाँ पे पहले से हमारे पास है। तो ये दो बार तो टू के फैक्टर बन गए और एक बार बन गए थ्री के, मीन्स पेयर्स बन गए। तो दो बार टू बाहर आ जाएगा और एक बार आ जाएगा थ्री बाहर। तो जब आप इसको मल्टीप्लाई कर लोगे तो वो आ जाएगा ट्वेल्व मीटर स्क्वायर। तो इट मीन जो ट्रायंगल आर ओ एस है उसका जो एरिया आ गया है वो आ गया है ट्वेल्व मीटर स्क्वायर। तो अभी ट्रायंगल का फार्मूला जो दूसरा होता है एरिया का, वो क्या होता है? वो होता है हाफ बेस इंटू हाइट। और बेस हम इसमें से किसको लेंगे? ओ एस को। और हाइट किसको लेंगे? आर एन को। तो अभी मैं ये वाला फार्मूला इस पर अप्लाई करूँगा। तो अभी देखो हाफ इनटू बेस, जैसे कि मैंने पहले आपको बताया कि इसमें हम बेस किसको लेंगे, बेस हम लेंगे ओ एस को, और जो हाइट है वो हमने लेनी है किसको, आर एन को, इज इक्वल टू में एरिया किसका, ट्रायंगल आर ओ एस का। तो हाफ बेस इसमें कितना है, फाइव है, क्योंकि ओ एस फाइव है। आर एन हमने फाइंड करनी है और एरिया भी हम फाइंड कर चुके हैं जो कि ट्वेल्व आ गया है। तो वहाँ से R N is equal to twelve, ये टू उस तरफ जाके मल्टीप्लाई और ये फाइव कर देगा डिवाइड। तो जो आर एन है वो हो गया twenty four by five metre. और जब आप इसको डिवाइड कर लोगे तो ये कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा फोर पॉइंट एट मीटर। और अभी जैसे शुरू में मैंने आपको बताया था कि जो ओ एन है वो आर एम का परपेंडिकुलर बाइसेक्टर है, तो इट मीन्स जो आर एम है वो आर एन का डबल हो जाएगा। तो मीन जो पूरा आर एम है वो क्या हो जाएगा, twice of R N, means two multiply four point eight metre. और जब आप इनको मल्टीप्लाई कर लोगे तो वो आ जाएगा नाइन पॉइंट सिक्स मीटर। तो इट मीन जो डिस्टेंस है बिटवीन रेशमा एंड मनदीप वो कितना है, नाइन पॉइंट सिक्स है।
तो distance between Reshma and Mandeep, दोनों के बीच में कितना है, वो है डिस्टेंस 9.6 मीटर। तो ये इजी वे से हमने किया है क्योंकि जो पाइथागोरस से करते हैं वो बहुत लेंथी चला जाता है क्वेश्चन और कंफ्यूज भी ज़्यादा होते हो, तो इसमें मुझे लगता है ज़्यादा आपको ईजी रहेगा। होपफुली आपको क्वेश्चन समझ में आया होगा और वीडियो अच्छी भी लगी होगी। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। And thanks for watching the video, and अपने साथियों के साथ शेयर करना भी मत भूलिएगा।